आज हम नया यूनिट स्टार्ट करेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ सरफेसेस, जिसमें पहला टॉपिक पढ़ेंगे हम। टॉपिक क्या है? Centre of gravity and centroid. तो जान लेते हैं पहले क्या होता है ये दोनों। देखिए, Center of Gravity की अगर बात करें तो Center of Gravity क्या होता है? थ्री डी ऑब्जेक्ट पे डील करता है, और सेंट्रॉइड क्या होता है? वो टू डी ऑब्जेक्ट पे डील करता है, ठीक। और दूसरा क्या चीज़ है, क्योंकि ये थ्री डी पे डील करता है तो इसमें क्या होता है, इसका बॉडी का वेट होता है और उसका मास होता है। अब ये टू डी ऑब्जेक्ट में काम करता है, जैसे कि अपन रेक्टेंगल प्लेन लेते हैं तो प्लेन में तो इसमें कोई वेट होता नहीं है, ठीक है। तो उसके कारण क्या है, क्योंकि टू डायमेंशन पे है तो इसका कोई वेट नहीं आता ना कोई मास होता है, ठीक है। और कभी कभार क्या है, बोलचाल में हम क्या बोल देते हैं कि सेंट्रॉइड और Center of Gravity एक ही चीज है। बेसिकली अगर देखा जाए तो वो है भी एक ही चीज, क्योंकि अगर मान लो मैं स्पीयर बोलता हूँ तो स्पीयर की अगर बात करूँ तो वह Center of Gravity के हिसाब से निकालूंगा, और वही अगर मैं स्पीयर को सर्कल मान लूँ तो वो सेंट्रॉइड के हिसाब से हो जाएगा, ठीक है। Applies to body, mass and weight. और वहीं पर ये सेंट्रॉइड क्या करता है, applies to plane area areas, for example rectangle, triangle और सर्कल।
दूसरा पॉइंट क्या पता चला कि क्या है ये, it is related to three dimension geometry, और ये क्या है, रिलेटेड टू टू डायमेंशन ज्योमेट्री। अब देखो सेंट्रॉइड की अगर मैं बात करूं तो सेंट्रॉइड और सेंटर क्या होता है, वो एक ऐसा पॉइंट जिसपे पूरे बॉडी का वेट संभाल पाए। जैसे कि मान लो कि अगर मान लो इस पेन को हम लोग बैलेंस करते हैं तो ये क्या है, इस बॉडी का सेंट्रॉइड पॉइंट है। तो हम क्या बोल सकते हैं, CENTER OF GRAVITY क्या है कि एक ऐसा पॉइंट जिसपे पूरे बॉडी को हम बैलेंस कर सकते हैं, वो पॉइंट हो जाएगा आपका CENTER OF GRAVITY। और अगर देखा जाए कि दोनों को निकालने का तरीका क्या है, दो, दोनों को निकालने का तरीका भी लगभग सेम है, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल देखिए Mechanics में हम बेसिकली क्या है, सेंट्रॉइड के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं सेंट्रॉइड का दो चार एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल रेक्टेंगल, तो अगर मैं रेक्टेंगल की बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है क्वाड्रेंट। तो अगर मान लो मैं यहाँ पर एक्सिस रख बना देता हूँ, ये एक्स एक्सिस हो गया और ये क्या हो गया, वाई एक्सिस। यहां से एक रेक्टेंगल ऐसा जा रहा है, ठीक। इसका ये लेंथ ले लो और इसको ये क्या बोल सकते हैं, विड्थ। तो जो इसका सेंट्रॉइड होगा वो कहां पर होगा, यहाँ सेंटर में कहीं आएगा ये पॉइंट। यहां से इसका दूरी कितना होगा, तो ये क्या है, क्योंकि रेक्टेंगल है तो ऑब्वियसली इसका क्या आएगा, लेंथ का हाफ, और इसका जो हाइट की अगर मैं बात करूं तो ये कितना होगा, बी बाई टू हो जाएगा। तो इसी को हम क्या बोल रहे हैं, सेंट्रॉइड। तो अगर मैं रेक्टेंगल की बात करूं तो इसका एरिया कितना आएगा, B into H X bar. देखो कभी भी हम अगर सेंट्रॉइड की बात करें, इसको मैं सी बोल सकता हूं या तो सी जी।
जैसे ये Center of Gravity होता है तो सेंट्रॉइड का दूसरा नाम होता है सेंटर ऑफ एरिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम इस पे टू डायमेंशन पे काम करें, इसलिए सेंटर ऑफ एरिया। तो इसको मैं क्या लेता हूँ, एक्स डायरेक्शन पे यहाँ से इसको जीरो जीरो मान रहा हूँ क्योंकि क्वाड्रेंट यहाँ बना है, तो ये क्या होगा एल बाई टू, और यहीं पर वाई कंपोनेंट कितना जा रहा है, यहाँ से ऊपर बढ़ रहा बी बाई टू, तो ये क्या हो गया आपका। तो इसको मैं सेंट्रॉइड की बात करूँ तो क्या लिख सकता हूँ, एक्स कॉमा वाई, पहले एक्स लिखते हैं फिर वाई लिखते हैं, तो क्या लिखूंगा L by two B by two, ठीक है। अगर मान लो इसको मैं थोड़ी दूरी में रखता तो इसको कैसे करते, ये एक पार्ट था। अब इसी का मैं दो तीन रेक्टेंगल और बना देता हूँ। तो बी पार्ट का रेक्टेंगल इसको मैं वन मान लेता हूँ। तो बी पार्ट अगर मान लो ये एक और रेक्टेंगल बना रहा है मैं, ठीक है, मगर अब क्या कर रहा हूँ, इसको किसी दूरी पे रख रहा हूँ, ठीक। अब इसका जो लेंथ है मैं क्या ले रहा हूँ, इसको एट मीटर, और इसको मैं क्या ले लेता हूँ सिक्स मीटर। यहां से यहां तक का दूरी इसको मैं क्या लिख लेता हूँ थ्री मीटर। तो इस ऑब्जेक्ट का अगर मैं सेंट्रॉइड की बात करूं तो ये सेंट्रॉइड क्या आएगा, एरिया तो सेम ही होगा, ठीक है। तो इसमें सेंट्रॉइड की बात किया तो सेंट्रॉइड क्या आ जाएगा आपका, यहां से कितना दूरी है ये टोटल। इसका अगर मैं रेक्टेंगल की बात करूं तो ये क्या हाफ में डिवाइड होता है, तो ये क्या होगा फोर, फोर प्लस थ्री, तो ये क्या हो जाएगा थ्री प्लस फोर, ठीक है। और जब मैं हाइट की बात करूं तो यहां तो एक्सिस है, बेस के थ्रू जा रहा है, ठीक है, तो एक्स एक्सिस के ऊपर जा रहा है, मतलब ये कितना है, हाँ, इसका हाफ मतलब कितना हुआ थ्री, तो इसका सेंट्रॉइड कितना आया सेवन कॉमा थ्री, ठीक है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। अब क्या है इसमें, जैसे मान लो अगर मैं इसको एट लेता और इसको सिक्स लेता, ठीक है, अगर मान लो मैं इसको एट लेता और इसको सिक्स लेता तो इसका सेंट्रॉइड की वैल्यू क्या आती, यहां से कितना दूरी है, इसका हाफ फोर, और इसका हाइट कितना है यहां से तीन, तो ये एक तरीका हो जाता। अब क्या कर रहा, अब मान लो मैं एक रेक्टेंगल ऐसा लिया, ठीक है, इसका सेंट्रॉइड यहीं से पास हो जा रहा है, ठीक। तो अगर मान लो ये सिक्स है और ये कितना है एट, है ना, तो इसका सेंट्रॉइड कितना आएगा, इसका सेंट्रॉइड मतलब यहां से कितना दूरी पे जा रहा है एक्स पे, यहां से तो एक्स कितना जा रहा फोर, और हाइट पे कुछ है क्या, नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, सॉरी ये थ्री होगा, ठीक है। यहां से सिक्स था तो ये थ्री आया और यहाँ का वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो। एक क्लास ले लेते हैं, मान लो अब मैं रेक्टेंगल ऐसा ले रहा हूँ, इसको ले लेता हूँ एट, इसको ले लेता हूँ सिक्स, तो इसका सेंट्रॉइड कितना आएगा, ये यहीं पर सेंटर से जो क्रॉस होते हुए जा रहा है तो ये क्या आ जाएगा जीरो जीरो। अब दूसरा शेप देखते हैं, ये एक रेक्टेंगल देख लिए थे, अब सेकंड ट्रायंगल की बात करें। मान लो एक ट्रायंगल ऐसा है जिसका हाइट यहाँ जा रहा है, उसका ये विड्थ है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, इस पे सेंट्रॉइड कहाँ आता है, सेंट्रॉइड आता है इस कॉर्नर पे, ठीक है। ये कहाँ पर आता है, यहाँ से कुछ इतना दूरी होता है और यहाँ से इसका इतना दूरी होता है, ठीक। ये कैसे निकलता है, बी बाई थ्री होता है और इसका होता है एच बाई थ्री, ठीक। ये आपको याद रखना है। तो इसका एरिया कितना हुआ, हाफ बेस इंटू हाइट। देखो हमेशा याद रखना कि ये सेंट्रॉइड है, ठीक है, इस सेंट्रॉइड से जो ये एक्सट्रीम कॉर्नर है, यहाँ पर ये छोटा डिस्टेंस और यहाँ पर ये बड़ा डिस्टेंस है, तो जो छोटा डिस्टेंस है उसका हमेशा क्या होता है बी बाई थ्री या फिर एच बाई थ्री, और यहां से यहां तक कितना होगा टू बाई थ्री। ये रेक्टेंगल, ट्रायंगल, सर्कल, ये दो तीन शेप ऐसा है जो आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो अगर मैं एक्स की बार की बात करूं तो ये सेंटर से कितना दूरी है, यहां से कितना हो गया इसका बी बाई थ्री, वाई बार की बात करा तो ये कितना हो जाएगा एच बाई थ्री। अब यहीं पर फिर सर्कल की बात करूं अगर मान लो मैं सर्कल की बात कर रहा तो यहाँ से क्वाड्रेंट यहाँ से ऐसा मान लो इसको जा रहा है ये, ठीक है। तो सर्कल का जो सेंटर होता है वो क्या होता है, बीच में आता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होता है, इसको हम आर बोलते हैं। तो टोटल कितना हुआ, डायमीटर। तो जो एरिया आएगा हम क्या याद रखते हैं, पाई आर स्क्वायर. मगर अब आगे चल के जो मैक्सिमम हम यूज करते हैं वो क्या होता है, pi D square upon four. अब सेंट्रॉइड की बात करें तो यहाँ से इसका डिस्टेंस कितना है, ऑब्वियसली एक्स बार कितना है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है आर, वाई बार कितना है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या हो गया इसका, ये भी आर है। इसी तरीके से फोर्थ जो है ये क्या है, सेमी सर्कल। देखो सेमी सर्कल की बात करें तो सेमी सर्कल कैसा दिखता, ये एक्सिस बना, ये ऐसा यहां से मान लो सेमी सर्कल है ये, ठीक है। ये इस डायरेक्शन पे जा रहा और ये क्वाड्रेंट है यहाँ पर, तो इसका सेंट्रोइड आता है यहाँ पर, और ये डिस्टेंस क्या है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस तो क्या हो गया आपका आर, और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं four R by three pi. देखो इसको याद करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, four R by three pi है, ठीक है। ये बहुत कंफ्यूज करता है, कई बार लगता है कि four pi by three pi है, ठीक है। तो इसको याद रखने के लिए मैंने क्या किया है, फोर मतलब एफ ओ यू आर होता है तो आर आता है, तो इसलिए फोर के साथ आर आएगा और इसके साथ थ्री के साथ पाई आएगा। तो मैंने ऐसा याद रखा है, आपको जैसे याद रखते बनता है आप ऐसे याद रखिएगा। तो अगर मैं इसकी एरिया की बात करूं तो ऑब्वियसली ये सेमी सर्कल है तो इसका हाफ हो जाएगा। तो एरिया की अगर मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा, pi R square by two. X bar की अगर बात करा तो यहां से यहां तक कितना आ गया आर, वाई बार की बात करा तो क्या आ जाएगा four R by three pi. एक लास्ट देख लेते हैं, क्वार्टर सर्कल।
अब क्वार्टर सर्कल की बात कर रहे हैं तो क्वार्टर सर्कल कैसा दिखेगा, ये ऐसा क्वाड्रेंट बना है, ये क्वार्टर सर्कल मान लो ऐसा है, तो इसका सेंट्रॉइड पॉइंट आ गया ये, यहां से जो इसका दूरी है और यहां से ये दूरी है, ये दोनों सेम है, ठीक है। इसको मान लो मैं x लिख रहा हूं अभी फिलहाल के लिए, तो ये जो x है ये क्या होता है, four R by three pi, same ही आता है, ठीक है, यहां से भी और यहां से भी। तो इसकी अगर मैं एरिया की बात करा तो इसका भी हाफ हो जाएगा, तो क्या लिख सकता, pi r square by four, और एक्स बार क्या हो जाएगा इसका, four R by three pi, Y bar क्या होता है, four R by three pi. देखिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई क्योंकि ये इसका हाफ हो जाता है तो सेंट्रॉइड भी इसका हाफ हो जाएगा, ऐसा मत कीजिएगा, ठीक है, इसको बड़े ध्यान से याद रखिएगा। रेक्टेंगल का सेंटर पे होता है, इसका वन थर्ड में होता है, इसका सेंटर पे होता है, इसका four R by three pi, इसका भी four R by three pi. अगर और कोई शेप का अगर जरूरत पड़ेगा तो हम सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन पे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। Thank you.